नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों आज वीडियो है चैलेंजिंग, यानी प्रश्नों की संख्या होगी 20। 20 क्वेश्चंस की श्रृंखला में आप सभी अच्छी तरीके से स्कोर करिएगा। हमने हमेशा कहा है कि गलतियाँ सीखने का मौका देती हैं, इसलिए गलतियों को, जो गलतियाँ हो रही हैं उनको हमेशा नोट करते रहना, ठीक है, और जो क्वेश्चन आते हैं वो छोड़ते जाना। आपका अगर स्कोर आज इस वीडियो में 15 है या 15 से ज्यादा है तो आप बेस्ट शिखर पर हैं। आपका स्कोर अगर 10 से 15 के बीच में है तो या 10 से 15 है तो सामान्य स्तर पर है, यानी बिल्कुल ठीक ठाक है। और स्कोर अगर 8 से 10 है या बिलो है, इसके नीचे है, तो आपको मेहनत करने की थोड़ी सी जरूरत ज्यादा है, इसलिए परेशान मत होना। अधिगम बहुत इंपॉर्टेंट है, सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हमेशा चीजों को, जो क्वेश्चन गलत होते हैं, जो क्वेश्चन की वीडियो को छोड़ देता है, उससे बड़ा कोई कायर नहीं है मेरे भाई। इसलिए आप ग्रेट हो, आप कायर मत बनना। टाइम टेबल की बात करें तो पहला क्वेश्चन लेने से पहले आपको टाइम टेबल एक बार और बताता हूं कि सुबह 11 बजे, दोपहर 2 बजे, 4 बजे, शाम को रात्रि 8 बजे, रात्रि 10 बजे, रात्रि 11 बजे, ये क्लासेस का टाइम टेबल है। इसलिए लाइव क्लास आना मत भूलना। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे कोई भी नोटिफिकेशन ना मिस हो। एनवायरमेंटल क्वेश्चंस आंसर में चलते हैं। श्रृंखला यानी 20 क्वेश्चंस में आपका स्कोर क्या रहता है यह देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी अगर स्कोर 10 से 15 है तो भी आपका बढ़िया है स्कोर, ठीक है, और अगर 10 से नीचे रहता है तो आपका स्कोर गलत है। भौतिक तथा जैविक संसार जहां हर कोई रहता है उसे क्या कहते हैं? पर्यावरण, वायुमंडल, जलमंडल या कोई नहीं। तो भौतिक संसार की बात कर रही है। हमारे सामने अगर हम देखें जितनी भी चीजें आंखों से दिखाई देती हैं हमको सब घेरे हुए हैं, इसको हम पर्यावरण कहते हैं। जैविक संसार है जहां हर कोई रहता है, कह रहा है क्वेश्चन में। बहुत सारे बच-, बच्चे वायुमंडल, आप वायुमंडल में थोड़ी ना रहते हो, आप रहते हो पर्यावरण, परिधन आवरण, यानी चीजों से घिरे हुए चीजों के आवरण से आप वहीं पर तो अपना जीवन का सामंजस्य स्थापित करते हो। तो right answer option number first हो जाएगा। पर्यावरण एनवायरमेंट का शब्द है, एनवायरनर शब्द से लिया गया है, जो एक फ्रेंच भाषा का शब्द है, यह भी अच्छी तरीके से आप जानते हो। तो फिलहाल ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, वह कौन सा जरूरी कारक है जो भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न पर्यावरण उत्पन्न करता है? तो बताइएगा फटाफट। भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न पर्यावरण उत्पन्न करता है तो वायुमंडल का प्रभाव, मानी मानवीय क्रियाओं का प्रभाव या ओजोन परत का प्रभाव अगर हम बात करते हैं, या उपरोक्त सभी। तो बच्चे राइट आंसर याद रखिएगा, मानवीय क्रियाएं हैं जो हम लोग पर्यावरण में हस्तक्षेप करते हैं, वही राइट आंसर हो जाएगा। यानी सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? हम हैं, ह्यूमन जगत है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी इज राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे उपरोक्त सभी भी लगा दिए होंगे, लेकिन हर आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर डी नहीं होता है, उपरोक्त सभी नहीं होता है। मैंने बार बार आपसे कहा है। 50 से 60 किलोमीटर तक वायुमंडल में उपस्थित गैस कौन सी है? तो हमने हमेशा आपसे कहा वायुमंडल की बात करें तो नाइट्रोजन सबसे ज्यादा होती है 78%, ऑक्सीजन सबसे ज्यादा नहीं होती है, दूसरे नंबर पर आती है 21% होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें आर्गन की बात करें तो आप कहते हो सर 0.93 परसेंट होती है वायुमंडल में, और CO2 की बात करें तो आप कहते हो 0.03 परसेंट। ये चार गैसें आपको बता दी। लेकिन अगर हम 10 किलोमीटर के ऊपर रेंज में जाएँ तो हमें क्षोभ मंडल का स्तर मिलता है पृथ्वी से, अर्थ से, और 10 से हम 50 से 60 किलोमीटर तक ऊपर जाएँ तो हमें समताप मंडल मिलता है। तो समताप मंडल में एक परत होती है ओजोन परत, जो ओजोन लेयर की बात करता है, उपस्थित गैस ओजोन होती है। ओजोन गैस का सूत्र क्या है? ओजोन गैस का सूत्र है ओ है, जो बनता है ओ यानी ऑक्सीजन का रूप है, ओ टू प्लस ओ बराबर ओ थ्री होता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन का आपको डिस्क्रिप्शन आपके दिमाग को फिट करेगा। क्वेश्चन इतना तोड़ दो कि क्वेश्चन भी कहने लगे कि सर आप प्रभु छोड़ दो, है ना। तो याद रखिएगा क्वेश्चन का करने का तरीका गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा करिए क्वेश्चन, पृथ्वी की अनुमानित आयु क्या है? पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी को हम अर्थ कहते हैं। अर्थ की बात करें तो पांच करोड़ वर्ष राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number first is right answer हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो right answer option number first के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन ये भी आता है कि नीला ग्रह किसे कहा जाता है? नीला ग्रह भी पृथ्वी को कहा जाता है। Right answer option number first के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, मुख्य कारक का नाम जो प्रदूषण उत्पन्न करता है। मुख्य कारक का नाम जो प्रदूषण उत्पन्न करता है समुद्री जीव, जानवर, मनुष्य या नाइट्रोजन। अगर हम बात करें मुख्य कारक कौन है जो पॉल्यूशन को क्रिएट करता है, तो वही सिंपल सा आंसर है यानी मनुष्य। मनुष्य एनवायरनमेंट को इतना ज्यादा पॉल्यूट कर रहा है, चाहे वो आपका औद्योगिक दृष्टि से हो, चाहे वो किस तरीके से हो, चाहे वो कैसे भी हो, मनुष्य ही सबसे बड़ा कारक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे, जैव अनिम्नीयकरण। अनिम्नीयकरण जो है पदार्थ का नाम है, यानी जो निम्नीयकरण ना हो वो बताना है। हमने पहले बहुत सारी वीडियोस में आपको निम्नीकरण वाले क्वेश्चन कराए थे, पॉलीथीन, रेडियोधर्मी कचरा, प्लास्टिक या फिर ऑल एबव। तो राइट आंसर बच्चे यहां पर देखिएगा जैव निम्नीकरण। निम्नीकरण का मतलब होता है जो प्रदूषण को सबसे ज्यादा यहां पर पॉल्यूट करे, यानी सबसे ज्यादा जो है आपके ENVIORNMENT को ENVIORNMENT को सबसे ज्यादा पॉल्यूट करे। तो आप यहां पर कह रहा है जो मतलब निम्नीकरण की बात कर रहा था, अब कह रहा है अनिम्नीकरण। तो देखो निम्नीकरण में पॉलीथीन आ जाता है, प्लास्टिक आ जाता है, लेकिन अनिम्नीकरण में क्या आ जाएगा? रेडियोधर्मी कचरा आ जाएगा मेरे भाई। ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। इसलिए हर क्वेश्चन का जवाब डी नहीं होता, ये भी याद रखना। बहुत बार क्वेश्चन हमने कराया लेकिन आज फिर भी आप गलत कर रहे हो, बहुत गलत बात है। ओजोन परत के ऊपर ऊपर की जो परत होती है ना, आयन की परत लिख दिया है मैंने, छोड़ती है। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है ओजोन परत के जो ऊपर होती है वो क्या छोड़ती है? एक्स किरणें छोड़ती है, अवरक्त किरणें छोड़ती है, रेडियो किरणें छोड़ती है। यहाँ पर मिस्टेक मेरे से हुआ है लिखने में, बहुत सारे क्वेश्चन दिन भर टाइप करने होते हैं दोस्तों यार, है ना, आप सभी जानते हो कभी कभी मिस्टेक्स हो जाती हैं, तो इसलिए आप मैच्योर हो, आप समझिएगा। ओजोन परत के ऊपर जो है उसके परत की बात कर रहा है सर, क्या छोड़ती है, कौन सी किरणें छोड़ती हैं? तो सिंपल सी बात है, बच्चा बच्चा जानता है, रेडियो किरणें की बात होती है, यानी आयन मंडल की बात कर रहा है सर। यहाँ पर आयनोस्फीयर की बात कर रहा है, आयन मंडल की, ठीक है ना। यानी आयनोस्फीयर में क्या होता है आप सभी जानते हो, क्षोभ मंडल की बात करते हो तो आप कहते हो सर ट्रोपोस्फीयर, जहां पर बा, बादल बनते हैं, ओला तूफान होता है। इसके ऊपर आपकी है क्या है, स्ट्रेटोस्फीयर है, जहाँ पर आप कहते हो समताप मंडल, जहाँ पर वायुयान उड़ते हैं और इसी में ओजोन परत होती है। फिर उसके ऊपर की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं एक और आती है मध्यमंडल से ऊपर आपकी आयनोस्फीयर आती है, जहाँ पर आपकी रेडियो तरंगें जो है, किरणें जो है परावर्तित की जाती हैं पृथ्वी की ओर। ठीक है, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करेंगे, हवा तथा पानी का पॉल्यूशन होता है, मतलब जो है प्रदूषण होता है, रेडियोधर्मी छह कारण, औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ, रेडियो एक्टिव पदार्थ या इनमें से कोई नहीं। हवा तथा पानी का प्रदूषण होता है तो राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर चला जाएगा औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ के साथ। क्योंकि हवा पानी की बात करें, पानी का पॉल्यूशन होता है, जो अगर हम बात करें आ, कल कारखानों से निकलने वाला कचरा जो होता है वो पानी का ही रूप होता है। ठीक है, अगर पानी नहीं होगा तो कचरा ही नहीं होगा, तो सिंपल सी बात है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर औद्योगिक के साथ चला जाएगा। मनुष्य कैसा है गाइस? मनुष्य सर्वाहारी है, मांसाहारी है, शाकाहारी है, इनमें से कोई नहीं है। सिंपल सा क्वेश्चन है, इस वीडियो का चिंदी सा क्वेश्चन है, उड़ा दीजिएगा फटाफट। इस क्वेश्चन, इस वीडियो का चिंदी सा क्वेश्चन है कि मनुष्य है एक सर्वाहारी है, मांसाहारी है या शाकाहारी है, तो मनुष्य कैसा है? सर्वाहारी है, सब कुछ खा लेता है, चाहे चील पकड़ा दो, चाहे शेर पकड़ा दो, चाहे कुछ भी पकड़ा दो, चाहे गाजर पकड़ा दो, सब खा लेगा वो, है ना। तो right answer option number first के साथ चला जाएगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, दसवां, जंगलों की पूर्ति का बड़ा, सबसे बड़ा कार्यक्रम कौन सा है? जंगलों की पूर्ति का मतलब होता है जंगल का रखरखाव, है ना। जंगल कम है तो उसकी पूर्ति करने के लिए सबसे बड़ा कार्यक्रम पूछ रहा है। सिल्वीकल्चर है, जंगलों की कटाई है, जंगलों की पूर्ति है, कोई नहीं। तो कुछ बच्चे यहाँ पर लगाएँगे ऑप्शन नंबर सी और कुछ बच्चे लगाएँगे सर ऑप्शन नंबर ए। तो देखिएगा जो जंगलों की पूर्ति का कार्यक्रम पूछा है, सिल्वीकल्चर हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, क्योंकि सिल्वीकल्चर की बात करें तो होता है वनों को संरक्षण प्रदान करना, सिल्वीकल्चर का उत्पादन होता है। ऐसे ही फ्लोरिकल्चर की बात करते हैं तो फूलों का उत्पादन होता है। ऐसे ही हम मेरीकल्चर की बात करते हैं तो समुद्री जीवों का उत्पादन होता है। ऐसे ही अगर हम विटीकल्चर की बात करते हैं तो नीचे कमेंट आपको करना पड़ेगा, ठीक है ना। हाँ जी, बहुत बढ़िया, बेहतरीन साहब। तो नीचे कमेंट करिएगा फटाफट, विटीकल्चर में क्या होता है। ऑप्शन है केचुआ या आपके अंगूर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से अजैविक पर्यावरण के दो घटक कौन है? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा, इतना गजब का क्वेश्चन है कि मजा आ जाएगा। निम्नलिखित में से अजैविक पर्यावरण के दो घटक, हर बहन हर भाई जितने भी राज्य के टेट हैं याद रख लेना, ताल ठोक के अगली साल सिलेक्शन। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत गलत बात है, अभी तक लाइक नहीं आया, रोज रोज गला फाड़वाओगे यार लाइक करने के लिए, है ना, गलत बात है, बहुत गलत बात है। ताल ठोक के पढ़ाते हैं डंका के चोट पे, तो आपको डंका के चोट पे हमारे साथ रहना होगा और हमारे साथ इतनी मेहनत करनी है कि मेरे भाई तुम्हारा आसपास का मोहल्ला ना चौंक जाएगा आपके एकदम से खिताब से, ठीक है, याद रखना। निम्नलिखित में से सब, यहाँ पर देखिए सबसे ज्यादा जो दुश्मन होते हैं ना वो मोहल्ले में होते हैं, याद रखना मेरे भाई, उनको जवाब देना बड़ा ही कठिन होता है, तो उनको जवाब तुम दे सकते हो, काम से दोगे। निम्नलिखित में से अजैविक पर्यावरण के दो घटक होते हैं, वो राइट आंसर ऑप्शन नंबर चला जाएगा। हवा तथा पानी बच्चे कह रहे हैं, भाई अजैविक पर्यावरण के दो घटक पूछे हैं, तो बच्चे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर सी चला जाएगा, ऑप्शन नंबर हवा तथा पानी हो जाएगा, हवा तथा पानी हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे हम जैविक और अजैविक में दो डिफरेंस जानते थे, कहते थे कि भाई बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट में दो फर्क होते थे कि कहते थे कि पेड़ पौधे ये सब आ जाएंगे बायोटिक में और एबायोटिक में आपका पानी, महासागर, झरना आ जाएगा। लेकिन ऑप्शन भी हमें देखने पड़ते हैं कभी कभी क्वेश्चन में, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हवा तथा पानी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वह अपशिष्ट पदार्थ जो पृथ्वी में रहता है तथा जिसका उपयोग नहीं हो सकता, वह अपशिष्ट पदार्थ जो पृथ्वी में रहता है जिसका उपयोग नहीं हो सकता, जैव निम्नीकरण, जैव अवनिम्नीकरण, जैव आवर्धन, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चे यहां पर देखिएगा, जो अपशिष्ट पदार्थ जो पृथ्वी में रहता है जिसका उपयोग हम नहीं कर सकते हैं, नहीं हो सकता है, वो बच्चे कह रहे हैं सर जैव अनिम्नीकरण हो जाएगा। Option number two is right answer हो जाएगा। बहुत बढ़िया। वनों की कटाई का कारण क्या होता है? वनों की कटाई का कारण क्या होता है? वनों की कटाई के कारण होता है। वनों की कटाई, अगर वन को ज्यादा काट दिया जाए तो उसके, उससे क्या होगा? उससे भूमि का कटाव होगा, मिट्टी की उपजाऊ शक्ति, भू संरक्षण या प्रदूषण। तो सिंपल सी बात है कि भूमि का कटाव हो जाएगा, यानी अपरदन ज्यादा हो जाएगा। अगर हम पूछे वन सबसे ज्यादा भारत में कहाँ है, एमपी क्षेत्र में है क्षेत्रफल के अनुसार। अगर हम पूछे वन सबसे ज्यादा परसेंटेज के आधार पर कहाँ है, तो मिजोरम में है। अगर हम सबसे पूछे ज्यादा कि वन आच्छादन, वन सघन सबसे ज्यादा कहाँ है, तो कहीं ना कहीं अरुणाचल प्रदेश का भी पार्ट आ जाता है। क्वेश्चन नंबर, और कम कहाँ पर है, सबसे कम कहाँ पर है? हरियाणा में सबसे कम है। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को निम्नलिखित में से किसके द्वारा सोखा जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, इतना चिंदी सा क्वेश्चन रोजाना हम करवाते हैं इस क्वेश्चन को। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट किरणों को ऑक्सीजन, जलवाष्प, वाटर गैस या ओजोन, तो right answer option number D यानी ओजोन की बात होती है। बहुत बढ़िया, ओजोन होती है स्ट्रेटोस्फीयर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आम कीड़े मारने मार दवाई कौन सी है? आम कीड़े, आम कीड़े मार दवाई कौन सी है बताओ, बताओ। डीडीटी तथा बीएचसी, नीला थोथा, पोटेशियम नाइट्रेट या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर बच्चे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर सी चला जाएगा और एक तबका आ रहा है आंसर का ऑप्शन नंबर एक चला जाएगा। तो भैया ऑप्शन नंबर एक चला जाएगा। मुझे आपको आपसे कमेंट की उम्मीद रहेगी कि डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है। ये कीटनाशक में प्रयोग होती है, आप सभी जानते हो, जो नॉर्मल कीड़ों को मारने में काम आती है। डीडीटी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब हम चलते हैं पांच क्वेश्चन, देखो पंद्रह क्वेश्चन में आपका स्कोर जो भी रहा हो मुझे नहीं पता, पांच क्वेश्चन चलते हैं बिना विकल्प के, ठीक है। पांच क्वेश्चन के बाद इस वीडियो को खत्म करते हैं। ग्रीन हाउस गैसेस की संकल्पना, यहां से पांच क्वेश्चन जो बताने वाले हैं, यहां से हम हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आने वाला है। ग्रीन हाउस गैसेस की संकल्पना किसने दी थी? ग्रीन हाउस गैसेस में सीओ टू की बात होती है, सी एच फोर की बात होती है, एन टू की बात होती है ना, बहुत सारी चीजें हैं। तो अगर हम बात करें ग्रीन हाउस गैसेस की संकल्पना जलवाष्प की भी बात होती है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जोसेफ फ्रॉरियर ने, जोसेफ फ्रॉरियर ने दी थी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें पर्यावरण के अध्ययन को क्या कहते हैं, एनवायरमेंट स्टडीज को हम कहते क्या है, यह बताना है आपको। पर्यावरण के अध्ययन को हम क्या कहते हैं दोस्तों, तो पर्यावरण के अध्ययन को हम कहते हैं इकोलॉजी कहते हैं। क्या सर? इकोलॉजी कहते हैं। और इकोलॉजी का सर्वप्रथम प्रयोग किसने करा था? अर्नेस्ट हैकल ने करा था। और कब किया था? अठारह सौ उनहत्तर में किया था। इकोलॉजी सिस्टम की अगर बात करता तो आपका एजी टांसले ने किया था। कब किया था? उन्नीस सौ पैंतीस में किया था, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर बात करें, भारत के मानसून का वर्णन करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? भारत के मानसून का वर्णन करने वाला पहला व्यक्ति कौन था, यह आपको बताना है।
तो देखिएगा, भारत के मानसून का वर्णन करने वाला पहला व्यक्ति था अल मसूदी। अल मसूदी की बात करते हैं सर जी, अल मसूदी था एक अरब विद्वान। कहाँ का था? अरब विद्वान था, अरबी शासक था, ठीक है ना, अरबी विद्वान था और शासक नहीं कह सकते हैं, सिंपल सी बात है। ऑप्शन नंबर जो भी होगा आप क्लियर करना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करेंगे, केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान कहाँ पर स्थित है? आप कहोगे सर क्वेश्चन के ऑप्शन नहीं देख रहे, ये पाँच क्वेश्चन है जो बिना ऑप्शन की ऑप्शन से आपका दिमाग चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं तो मुझे क्या, मुझे तो मैं तो सौ क्वेश्चन टाइप कर लेता हूँ एक बार में, है ना। जी हाँ, केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान कहां पर स्थित है दोस्तों? तो right answer option number Nagpur के चला जाएगा। कोई भी ऑप्शन होगा आप क्लियर करना, ये क्वेश्चन लिख लेना, नागपुर में है और पहले भी मैंने इसका जिक्र किया था अपनी वीडियो में। हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर लास्ट की कि भारत में सबसे पहले मानसून किस राज्य में आता है। भारत में सबसे पहले मानसून किस राज्य में आता है? आपको कमेंट करना है कि भारत में सबसे पहले मानसून किस राज्य में आता है, फटाफट जल्दी से कमेंट करेंगे। भारत में सबसे पहले मानसून आता है, भारत की बात करें तो भारत के परि, परि, परिदृश्य से एक भारत का ऐसा राज्य जो आपके दक्षिण भारत में कभी कभी मैप अच्छा बन जाता है, कभी कभी बहुत खराब बनता है। तो आज कैसा बना है मुझे कमेंट जरूर करें, है ना। जी हाँ, बनता तो हमेशा खराब है। अगर हम बात करें दक्षिण भारत की, ये उत्तर भारत होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, तो दक्षिण भारत में आपका है एक पश्चिमी सिस्टम, आपका पश्चिमी जो है इलाका है जिसको हम यहाँ पर कहते हैं केरल। तो केरल राज्य का हो जाएगा राइट आंसर, यानी केरल राज्य हो जाएगा सबसे पहले जो आपका इंटर करता है। अगर तारीख पूछे तो पांच जून से दस जून के बीच में सबसे पहले इंटर कर जाता है, ठीक है ना। और भारत में जो है बारिश कब होती है? जब सूर्य जो है कर्क रेखा पर चमकता है, यानी मई जून के महीने में बारिश स्टार्ट हो जाती है, यानी जून के महीने में भारत में केरल में यहाँ पर हो जाती है। अगर क्वेश्चन में पूछे कि शीत ऋतु में भारत में बारिश कहाँ पर होती है, तो शीत ऋतु में भारत में बारिश होती है तमिलनाडु के तट पर, क्योंकि मानसून इधर से उठता है और बारिश करता हुआ चला जाता है। और दिसंबर में क्या होता है कि दिसंबर में जब मानसून लौटता हुआ आता है तो फिर क्या होता है, तमिलनाडु के तट पर बारिश करता है, यानी पूर्वी घाट पर बारिश करता है। तो दोनों क्वेश्चन में फर्क समझना कि अगर गर्मियों की बात करें सबसे पहले मानसून होता है आता है केरल में, सर्दियों की बात करें तो तमिलनाडु में आता है। तो दोनों में डिफरेंस समझ गए, चीजें बिल्कुल क्लियर बताता हूं, फास्ट बताता हूं, बिल्कुल एग्जैक्ट की बात करता हूं और ना ही यहां पर कोई भी फालतू की बात, केवल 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 स्टडी की बात, ठीक है ना। जी हाँ, मुद्दे की बात होती है ताल ठोक के, इसलिए नंबर वन है Guruji WORLD, बयासी से तिरासी मिलियन। सारे चैनल देख लेना शिक्षक भर्ती के सारे चैनल, जितने भी तुमको चैनल अच्छे लगते हो, ताल ठोक के बात कर रहा हूं, जितने भी तुमको चैनल अच्छे लगते हो गाइस, इस पूरे यूट्यूब स्टडी प्लेटफॉर्म पे, पूरे यूट्यूब की दुनिया में सबसे ज्यादा अबाउट सेक्शन में जाके Guruji WORLD का देखना और सारे चैनल को देख लेना, Guruji WORLD के चैनल को देखना और सारे चैनल को देख लेना। अबाउट में जाके सब्सक्राइबर कम समय में, कम सब्सक्राइबर में सबसे ज्यादा व्यूज के साथ Guruji WORLD खरा उतर रहा है। आज की डेट में बयासी मिलियन लगभग अबाउट में पहुंच चुके हैं, जहां तक कोई भी अभी तक दूर दूर तक बात नहीं कर रहा है। जी हाँ, बहुत बढ़िया। जय हिंद, वंदे मातरम। देश का नंबर वन चैनल शिक्षक भर्ती के मामले में बहुत बढ़िया। केवल बात करते हैं शिक्षक भर्ती, teacher test, teacher eligibility test, बहुत बढ़िया, बेहतरीन। जय हिंद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इंकलाब जिंदाबाद। Thanks for watching, जय हिंद।